नमस्कार विद्यरति मित्रो जिस भी शुर्ण ने इस साल टीवाइब पास आउट किया है और जिस भी शुर्ण का ग्रेदुशन कंप्रिट हो गाया और जिस भी शुर्ण का एक से लेकर छे सेमिश्टर के अंदर एक भी केटी नहीं है उन सब भी के लिए कॉन्डोकेशन की जो फॉर्म हो स्टार्ट कर दिये गए तो उस फॉर्म को कैसे बढ़ना है मैं आज आपको बताऊंगा सबसे बहले आपको कोई भी ब्राउजर ओपन करना है उसके बाद MSU डिजिटल सर्च करना है कि उसके बाद MSU डिजिटल पर क्लिक करना है आपको कि उसके बाद आपको स्टुडल लॉग इन पर क्लिक करना है कि क्लिक करने के बाद आपको यहां पर यूजर नेम है जो भी हो डी 90 डी 20 डी 80 जिस स्टार्टिंग से हो रहा है उसको आपको यहां पर डालना है उसका पासवर डालना है उसके बाद यहां पर आपको सी आल्फ कि यहां भी आपको आपका फोटो और सिग्निटर चेंज करने की रिकार्मेंट दी गई है अगर आप उसको चेंज नहीं करोगे तो आप आगे प्रोसीड नहीं कर पाऊगे तो आपको एक ब्लैंक पेपर आपका साइन करके उसको फोटो किस लेना है और एक पासपोर्ट से इ रखना है उसके बाद चेंज फोटोगरापफ पर और स्ट दिघनेठर पक्रिख करना है अ小時 माद है कि हो आपको एक आसा एकूब्हार लिखा देगा तो आपको यहां पर च्यूज करना है आपका जो फोड़ो आपने जो खीचके रख़तए फोड़ो चूज करना है करनो ऐसके बाद आफाई आपकर सिग्नेचर में इसकी बाद रिक्वेश अप्डेट अ कुछ उस्क्ला प्रोसीड करोगी आपको यहाँ यहाँ पर टॉय क्लिक करना है सिस्के आपको अप्लैक आपशन दियेगा है कि यहाँ को ख मैं कुफिक करना है जैसे लिख करोंगे यहां पर आधार नमब्र आपका चो सब्जेक्ट होगा हो पर सब्सक्राइब करना है उसके बाद स्टेट्मेंट पर क्लिक करना है उसके बाद यहां पर आपका जो आड्रेस रहेंगा है वह आपको डाले जूपर मैं या फिर अपर तो कि आपका अधर काड़ का नंबर होगा इसलिए आपको यह सो तो यह सब अगर अभी नहीं हो तो नोब आप टिक कर सकते हों पर्मेंट एड्रेस रहेगा आपका आपको एड्रेस आपका क्रोस्टेक करना है रफका जो इमेल आइडी है वह पॉंटेक्ट नमर उसको भी आपको क्रोस्टेक कर लेना है उसके बाद यहां पर आपको प्रोश्टेट टू कंफर्म अप्रेक्शन पर क्लिक करना है जैसे कंफर्म करोगे आपको यहां पर ऐसा लिखा जीगा रपकी जो फीज रही हूं फाइट वेंटी रूपीस है मतलब पांसो बीस रूपे है आपको जो की पर कवानी रहेगी तो आपको यहां पर क्रिक करना है किस बात अगर आपको अपन्प करना उसके पाद अपको फी송ं क्का जो आशान कर सकते हो और फोर्म ने कि लास्ट डेट ट्वेंटीफाई 25 यह 25 तरह की लिए डेट है यह लास्ट उसके बाद आप फॉर्म नहीं भरपा होगे तो आपके बास चार दिन बाचे तो फॉर्म भर दो 25 के बाद फॉर्म स्टार्ट नहीं होगे कि थैंक्यू